अस्सलामुअलैकुम everyone, hope so you all are doing well. आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, don't forget to press the bell icon. आज की वीडियो में आपके साथ एक और रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ, जो है एक primer. और ये primer किस कंपनी का है, इसका यूज़ क्या है, इसका रिव्यू मैं क्यों देने जा रही हूँ आपको सिर्फ इसी ही primer का कि प्राइस और ये कितनी देर तक आप इसको लगा के रख सकते हैं अपनी स्किन पे, और क्या primer आपको डेली यूज़ करना चाहिए, कौन से स्किन वालों को primer यूज़ करना चाहिए। तो इस वीडियो में आपके साथ मैं सारी चीज़ें इंशाल्लाह शेयर करूँगी। ये वाला जो primer है मेरे पास rivaj का है, as you can see here, rivaj uk primer, and ये आपको मिलेगा फिफ्टीन हंड्रेड एम एल की बॉटल में। ये जो बॉटल आपको नज़र आ रही है ये फिफ्टीन हंड्रेड एम एल की है, and this is glass bottle. ये आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं, बहुत ही क्यूट सी है बाय the way. Primer की इनकी ज़रा डिफरेंट पैकेजिंग है। अच्छा, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप primer लगाना वाकई ही ज़रूरी है। ऑब्वियसली हर किसी को नो how होती है कि primer लगाना अब तो चाहिए। Primer क्या करता है, आपकी मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बना देता है, एंड इट्स रियलिटी। आप विदाउट primer मेकअप करके देखें एंड विद primer करके देखें, आपकी जो बेस होगी, आपका जो मेकअप होगा वो ज़्यादा टाइम तक निकालेगा और ये फ़र्क नज़र आता है साफ। ठीक हो गया। दूसरी चीज़, primer हर स्किन टाइप वालों को लगाना चाहिए, चाहे आपकी ड्राई स्किन है चाहे ऑयली स्किन है। आपकी अब ऑयली स्किन वालों को होगा कि हमारी स्किन पे तो ऑलरेडी ऑयल नेचुरली प्रोड्यूस हो रहा था, हम primer लगाएंगे और ऑयली हो जाएगी, ऐसा नहीं है। Primer क्या करेगा, आपकी बेस को सेट करेगा। और ऑयली स्किन वालों के लिए ही मुश्किल होती है कि वो जो इतना मर्ज़ी अपने फेस को हाइड्रेटेड कर लें, मॉइस्चराइज़र्स लगा लें, उनकी बेस ने फटना ही होता है, उनकी वो ऑयल निकलना स्टार्ट हो जाता है। बट primer से कुछ फ़र्क पड़ जाता है जब आप primer लगाते हैं, चाहे वो ड्राई ड्राई स्किन वालों के लिए तो ज़रूरी है, उन्होंने primer लगाना ही लगाना है, एंड ऑयली स्किन वाले भी primer का यूज़ ज़रूर करेंगे। अब primer डिफरेंट तरह से आते हैं, सीरम्स वाले होते हैं एंड लाइक ये सिलिकॉन जेल टाइप होते हैं, तो I think ये वाले primer ज़्यादा अच्छे रहते हैं। ये आपकी स्किन पे बहुत ही स्मूथली अप्लाई होता है। ये ऑलमोस्ट मेरे पास तो फिनिश हो गया हुआ है। मैं जब भी अपने फेस पे मैंने कोई बेस लगानी होती है, इवन बीबी क्रीम, मैं primer की तरफ जाती हूँ। तो ये इसका टेक्सचर इस तरीके से आप देख लें, जब आप अपनी स्किन पे लगाएंगे इसने फ़ौरन से एब्जॉर्ब हो जाना है। अब बात कर लेते हैं primer आपने लगाना कितनी देर पहले है। जब आप मेकअप करने लगे हैं फ़ौरन से primer नहीं लगाना। Primer लगाने के बाद एटलीस्ट दस से पंद्रह मिनट दें, आपकी स्किन पे वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, उसके बाद अपनी फेस के ऊपर फाउंडेशन लगाएं, फ़ौरन से आपने अप्लाई नहीं कर लेना। अब बेसिकली primer क्या करेगा, जिनके स्पॉट्स होते हैं पोर्स को बंद करेगा और आपकी जो बेस होगी उसको ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बनाएगा। फाइन लाइंस एंड रिंकल्स को भी छुपाता है। primer का बहुत सारा ही ना, ये सिर्फ आपकी स्किन को हाइड्रेटेड नहीं रखता, इसके साथ साथ ये सारे यूज़ भी primer के ही हैं। तो अपनी बेस को लगाने से पहले primer को ज़रूर लगाएं। primer को आप एज अ मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हैं, बट इट्स बेटर कि आप जब मेकअप कर रहे हैं तब primer को लगाना ना भूलें। ये वाला मेरे पास rivaj का है, इसका मुझे टेक्सचर अच्छा लगा था और ये बहुत ही स्मूथली अप्लाई हो जाता है। और मैंने आपको बता दिया है कि primer आपको एटलीस्ट मेकअप करने से कितनी देर पहले लगाना चाहिए। इसकी प्राइस है एट हंड्रेड रुपीज़। तो आप अगर इसको ले लें तो आपको काफ़ी महीने आपकी ईज़िली आपके गुजर जाएंगे अगर एक सिंगल पर्सन यूज़ कर रहा है। बहुत सारे हम मॉइस्चराइज़र्स को भी ट्राई करते हैं, लेकिन primer अपनी जगह पे primer का ही काम करेगा। हम primer के ऑल्टरनेटिव चीज़ कोई भी यूज़ कर लेना, चलो कोई मॉइस्चराइज़र लगा लिया या वटेवर जो भी चीज़ लगा ली, लेकिन primer लगाने के बाद वाकई आपको रिज़ल्ट इसका लगेगा। आप सर्दियों में primer का यूज़ लाजमी कीजिएगा, गर्मियों में तो गुजारा फिर हो जाता है, बल्कि नहीं होता, <laughs> फिर भी पसीना आ रहा होता है, अपने मेकअप सेट करना होता है तो primer लगा लेना चाहिए। और मेकअप के एंड पे मेकअप स्प्रे करना ना भूलें। तो कुछ टिप्स हैं जिनको अगर आप फॉलो करें तो अपने मेकअप का आप लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं। तो आप ये वाला primer, आगे सर्दियाँ आ रही हैं, अगर आप मेकअप करते हैं तो ये वाला primer ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये था जी आज का रिव्यू मेरी तरफ से। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जज़ाक अल्लाह, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।